C.I.E.T. N.C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है ये श्रिंखला राग अनुराग इस श्रिंखला में आईए सुनते हैं ये कारेक्रम दादरा जो राग खमाच पर आधारित है दादरा दादरे की शैली ठुमरी से मिलती जुलती है परंतु दादरे की गति ठुमरी से तेज होती है और इसमें स्वरूं से खेलने की स्वतंत्रता और उन्मुक्तता अधिक होती है इसमें प्रमुक भाव श्रिंखार का होता है दादरा शैली दादरा ताल में ही गाई जाती है दादरा ताल एक दृत और चंचल ताल है मुख्यता, श्रिंगार और नृत्य प्रधान गीत इस ताल में गाई बजाए जाते हैं इस ताल में छै मात्राई होती है दादरा ताल क्या होती है? आईए पहले इसके बारे में जान लेते हैं ताल दादरा दादरा ताल में छै मात्राई होती है दो विभाग होते हैं, एक ताली होती है वग एक खाली होती है दादरा ताल की पहली मात्रा पर ताली होती है वग चौथी मात्रा इसकी खाली होती है ताल दादरा धा धी ना धा ती ना अब आप ताल दादरा तबले पर सुनिये अब आप ताल दाद्रा की ठेके की तीन-चार आवर्ती सुनिए ताल दाद्रा राग खमाज पर आधारिक दाद्रा सुनने से पहले आईए राग खमाज को भी थोड़ा जान लेते हैं राग खमाज खमाज थाट का राग है इसके आरोह में रे वर्जत स्वर है इसके आरोह में शुद्धनी और अवरोह में कोमलनी लगता है इसकी जादी शाढ़व संपून है राग खमाज का वादी स्वर गंधार और समवादी स्वर निशाद है राग खमाज का गायन समाए रात्रे का दूसरा प्रहन है राग खमाज का आरोह इस प्रकार है राग खमाज का अवरोह इस प्रकार है सानी दापा मागर साथ सानी दापा मागर साथ अब प्रस्तुत है राग खमाज की पकड़ नीधा मापाधा मागर आईए अब सुनते हैं राग खमाज पर आधारत दादरा दादरा की बंदिश के बूल है अब मू से रार क्यों मचाई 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 सावरे कनाई सावरे कनाई माखन दूंगी तो को मैं माखन दूंगी तो को मैं काहे रार मचाई अब मू से रार क्यों मचाई अब मू से रार क्यों मचाई पाट चलत नंद लाला रोके दूध दधी सब खाई अब मोसे रार क्यों मचाई अब मोसे रार क्यों मचाई अब मोसे रार क्यों मचाई रीजत ग्वाल ग्वालिन सब आई रीजत ग्वाल ग्वालिन सब आई साबरे कनाई अब मोसे रार क्यों मचाई अब मोसे रार क्यों मचाई अब मोसे रार क्यों मचाई संगीत भौगुलिक सीमाओं में बंधा नहीं होता भारतिय राग केवल भारतिय वाद्य अंत्रों पर ही नहीं बलकि पास्चात्य वाद्य अंत्रों पर भी बजाए जा सकते हैं काल के साथ संगीत के गायन और वादन में परिवर्तन आता रहता है भारतिय संगीत और राग इतने अधिक समर्थ हैं कि विश्व के अन्य वाद्य अंत्रों पर भी बजाए जा सकते हैं विश्व स्तर पर इसका प्रचार प्रसार बहुत हो रहा है और बहुत अधिक पसंद भी किया जा रहा है यही नहीं भारतिय पारंपरिक वाध्य अंत्रों के साथ विदीशी वाध्य अंत्रों को मिलाकर भी भारतिय शास्त्रिय और उपशास्त्रिय संगीत बजाया जा सकता है जो आजकल फ्यूजन संगीत के नाम से जाना जाता है फ्यूजन संगीत के अंतरगत भारतिय शास्त्रिय और उपशास्त्रिय संगीत बहुत अधिक प्रचलत है तो अब प्रस्तुत है पारंपरिक और अपारंपरिक वाद्धियंत्रों की संगत के साथ राग खमाज पर आधारित दादरा की रचना बोल वही है अब मुसे रार क्यों मचाई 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 साबरे कनाई साबरे कनाई माखन दूंगी तो को मैं काहे रार मचाई काहे रार मचाई अब मुसे रार क्यों मचाई अब मुसे रार क्यों मचाई अब मुसे रार के रार क्यों मचाई अब मुसे रार क्यों मचाई बाट चलत नंद लाला रोके दूद दधी सब खाई अब मों से रा क्यों मचाई अब मों से रा क्यों मचाई रीजत ग्वाल ग्वालिन सब आई सावरे कनाई अब मों से रा क्यों मचाई अब मों से रा क्यों मचाई अब मों से रा क्यों मचाई भारतिय संगीत की अनन्य विशेशताओं में से एक है विश्व की समक्र संगीत विधाओं को आत्मसाथ करने की अध्भुत्ख्षमता जिसके कारण यह विहंगम रूप से अपने सौंदर की संपूनता के साथ वैश्विक्षतिच पर विस्तारत और परिलक्षत होता है इसी विलक्षण गोन की जहलक के रूप में अप्रस्तत है दादरा पारंपरिक और अपारंपरिक वाद्धी अंत्रों के साथ अपने फ्यूजन रूप में कर दो कर दो कर दो कि झाया है कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो कि अ रहुआँ गभार इसे साथ हो तो कि अ जना ड़ा इस दो कि अ अ जना आगा कि अ जना आगी खो कि अ इह नहार हो व दो तो, बगा सकता जादां कि अ अ जना आगा है संगीत विध्यार्थी एवं श्रोतागर्ण से अनुरूत है कि प्रस्तोत्राग और दादरा का स्वर्विस्तार अपनी कल्पना से करते हुए अभ्यास करें अभी आप सुन रहे थे राग अनुराग श्रिंखला की अंतरगत ये कारिक्रम परियोजना परिकल्पना प्रफेसर अम्रेंद्र कुमार बिहरा श्रिंखला संचालन राजेश निमेश आलेक परामर्ष डॉक्टर इंदु कुमार विशेश आभार अजीत होरो आलेक अनुसंधान एवं संगीतकार राकेश पंडित आलेक सहयोग रवीश त्रिपाथी गायन पंडित निर्माल्यडे और नेहा खंक्रियाल वाचनस्वर जितेंद्र रामप्रकाश तक्नीकी निर्देशन बटिलेंग लिंग्डो धुनियंकन मयंक कुमार और विकास सांगवान निर्मान सहयोग तनुगुप्ता और मिनाक्षी कुक्रेती निर्मान निर्देशन वध् अरिमर्दन तथा प्रस्तुती, CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत